हेलो बच्चों, यहाँ में क्वेश्चन दिया हुआ है which which apparatus is used to measurement of soil water potential? For options या हमें दिए हुए हैं option A psychrometer, option B tensiometer, option C atmometer and option D goniometer. देखिए यहाँ पे हमें पूछा है कि soil water potential का मेजरमेंट करने के लिए किसे किसका यूज किया जाता है। तो देखिए सबसे पहले हम Psychrometer को समझते हैं। देखिए Psychrometer जो है वो ह्यूमिडिटी को मेजरमेंट करता है। Psychrometer जो है क्या है, ह्यूमिडिटी का मेजर करता है। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें एक वेट बल्ब होता है, इसमें एक वेट बल्ब होता है और एक ड्राई बल्ब होता है, एंड ए ड्राई बल्ब। एक वेट बल्ब होता है इसमें और एक ड्राई बल्ब होता है जो कि टेम्परेचर का रीडिंग करते हैं, जो कि टेम्परेचर रीडिंग करते हैं, रीडिंग करते हैं। देखिए सेकंड हम समझे यहाँ पे, तो सेकंड है हमारा Tensiometer. देखिए Tensiometer को देखें तो Tensiometer soil मॉइस्चर को, Tensiometer जो है जो कि soil, soil moisture, soil moisture, soil moisture को मेजरमेंट करती है। Tensiometer जो है जो कि सोइल मॉइस्चर को मेजरमेंट करती है। देखिए अगर हम यहाँ पे थर्ड को देखें तो यहाँ पे हमें जो थर्ड दिया हुआ है वो हमें दिया हुआ है Atmometer. देखिए Atmometer की अगर बात करें तो Atmometer जो है ये वाटर वेपोरेशन को मेजरमेंट करता है। ये water, water vaporation, water, water vaporation को करता है वेट सरफेस पे, एटमॉस्फेयर के वेट सरफेस पर, वेट सरफेस पर वाटर वेपोरेशन के रेट बताता है या उसे मेजरमेंट करता है। देखिए हमारा जो लास्ट ऑप्शन है वो है हमारा Goniometer. देखिए Goniometer जो होता है, Goniometer एक डिवाइस होता है, Goniometer एक डिवाइस है, Goniometer एक डिवाइस है जो कि जॉइंट्स के, जो कि, जो कि जॉइंट्स के एंगल, जो कि जॉइंट्स के एंगल के रोटेशन को मेजरमेंट करता है, जो कि जॉइंट्स के एंगल को, एंगल्स के रोटेशन को, रोटेशन को मेजरमेंट करता है। देखिए यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि measurement of soil water potential. Soil water potential का मतलब हो गया कि मिट्टी के अंदर पानी को धारण करने की क्षमता किससे मेजरमेंट कर, कर रहे हैं। तो देखिए Psychrometer जो है वो ह्यूमिडिटी दे रहा है, टेम्परेचर रीडिंग कर रहा है। दूसरा देखिए Tensiometer तो वो कर रहा है सोइल मॉइस्चर यानी कि मिट्टी में नमी का। तो यही हमारा आंसर होगा क्योंकि हमें soil water potential बताना है। तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। देखिए सी देखिए Atmometer तो वाटर वेपोरेशन को कर रहा है वेट सरफेस पे, ये भी नहीं होगा। और Goniometer जो कि एक डिवाइस है जॉइंट एंगल के रोटेशन का मेजरमेंट करने के लिए। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, tensiometer is the correct answer. Hope you will understand.